हे गाइस, ये सुबह की चाय बन रही है। मैं रात को ही किचन साफ़ करके सोती हूँ क्योंकि मुझे सुबह चाय बनानी होती है, मुझे गंदी किचन बिल्कुल पसंद नहीं है। देखो गाइस, सारी चीज़ें अपनी जगह पे हैं, साफ़ सुथरी है मेरी किचन। अब मैं ये स्नो को उठा रही हूँ, जो कि ये तंग कर रही है उठने में, लेट गई है जाके सोफे पे।
आएगी ना काली तो नहीं आएगी? तिल्लो जी जरा हिल्लो जी दच बज गए छड़ the pillow जी। तिल्लो जी जरा हिल्लो जी दच बज गए छड़ the पिल्लो जी।
कितनी लाडली है स्नो, देखो हमारी सबसे प्यार लेती है, बताओ क्या करूँ इसका मैं।
लो जी जरा हिल्लो जी दच बज गए छड़ the pillow.
अब मैं सब्ज़ी बनाने की तैयारी कर रही हूँ। आज मैं सूखे टिंडे बना रही हूँ, जो कि मैं सिंपल मसाले में ही बनाऊँगी। आज कोई लहसुन प्याज अदरक नहीं डलेगा। ये मैंने तेल में जीरा डाल दिया है और छोटे छोटे टिंडे काट लिए हैं। आप चाहो तो इसमें छोटे वाले प्याज भी डाल दो, मेरे ख़त्म थे मैंने डाले नहीं। हल्दी, नमक, मिर्ची, हींग यही डलेगा इसमें। और मैं हरा धनिया डाल लूँगी थोड़ा सा इसमें। गाइस ये बहुत अच्छे लगते हैं, हल्के लगते हैं, बहुत स्वाद लगते हैं। आप बनाना ट्राई करना एक बार मेरे कहने से। तो कभी-कभी मैं लहसुन प्याज वाले भी बनाती हूँ, पर मेरे को गर्मियों में ज़्यादा इसी तरह अच्छे लगते हैं। तो ये टेस्टी हैं और आप ज़रूर ट्राई मेरे कहने से ज़रूर करना। जब ये बन जाएंगे एक दो मिनट में, ये मैंने धनिया डाल दिया है। देखो गाइस कितने अच्छे लग रहे हैं, देखो कितने अच्छे लग रहे हैं, टेस्टी लग रहे हैं ना। इसको खाओ, एंजॉय करो फुलके के साथ, परौंठी के साथ। उसके बाद मैंने सूखी दाल की तैयारी की। ये मैंने दाल उबलने रख दी है, नमक हल्दी डाल के। ये उड़द की धुली दाल है जो मैं देसी घी में बनाऊंगी। ये 80% गाल लेना पहले पतीले में, उसके बाद इसमें तड़का लगेगा जिसमें लहसुन, प्याज, अदरक, हरी मिर्चें हैं, साबुत मिर्च डाली है, थोड़ा जीरा डाला था। अब मैं ये थोड़े टमाटर डाल दूँगी, प्याज थोड़े से गल जाएंगे तो फिर टमाटर डालने पे थोड़ा नमक डलेगा कि टमाटर भी थोड़े गल जाएं। फिर वही बेसिक से मसाले हैं। ये मैंने धनिया डाल दिया था, फिर सूखा धनिया डाला, लाल मिर्ची, हल्दी, नमक। नमक थोड़ा देख के डालें क्योंकि वो दाल में भी है और आपने इसमें भी डालना है, तो थोड़ा देख के डालें। अब मैं दाल देख लूँगी, मेरी गल गई है, थोड़ी हींग डाली है मैंने। देखो अब मेरी दाल देखती हूँ गल गई है, 80% इसको इसमें ही गाल लेना, ये गल गई है। अब मैं इसको छान के वापस से उस कढ़ाई में डाल दूँगी और थोड़ा सा पानी डाल के 2-3 मिनट फिर इसको ढक के रख दूँगी। गाइस ये बहुत फिर खिली खिली सी बनती है, एक एक दाना अलग रहता है। अभी देखो गाइस कितनी अच्छी खिली खिली सी दाल बनी है मेरी। हम इसको एक बाउल में सर्व कर दूँगी। आज सबकी डिमांड थी ये सब्ज़ी खाने की, तो फिर मैंने बनाई। ये देखो गाइस कितनी अच्छी गली हुई है दाल। ये परौंठी फुलके के साथ बहुत अच्छी लगेगी। मेरे बच्चे तो टिफ़िन में भी लेके जाते थे जब छोटे थे। अब मैं नमकीन sattu बना रही हूँ। कल मैंने मीठे बनाए थे, आज मैं नमकीन बना रही हूँ। इसमें ये मैं दो जनों के लिए बना रही हूँ, चने के sattu हैं।
sattu गर्मियों में ज़रूर पियो गाइस। ये काला नमक है, इसके बाद सफ़ेद नमक डलेगा। अब इसमें दो नींबू डालूँगी, क्योंकि दो लोग हैं तो दो नींबू तो डल ही जाएँगे। और इसमें ठंडा पानी डालना और जब सर्व करोगे गिलास में तो फिर गिलास में बर्फ़ डाल लेना। देखो गाइस, ये दो नींबू डाल रही हूँ मैं। और ठंडा पानी डालना, बहुत अच्छे बनते हैं, टेस्टी लगते हैं, मीठे भी अच्छे लगते हैं, नमकीन भी अच्छे लगते हैं। तो गर्मियों में तो ज़रूर पीने चाहिए, आजकल तो इतनी लू है तो ज़रूर पीने चाहिए। हर चीज़ में टेस्ट को ना देखकर कभी कभी हेल्थ को देखना चाहिए। ये देखो गाइस, मैं ये सर्व कर रही हूँ। मेरा धनिया ख़त्म हो गया था और पुदीना भी, तो मैंने अभी ऐसे ही सर्व किया है, नहीं तो इसमें धनिया पुदीना भी बहुत अच्छा लगता है। देखो गाइस, आओ एंजॉय करो गाइस मेरे sattu. या मैं फिर पास्ता बनाने लगी, बच्चे बोल रहे थे डिनर में पास्ता ही खाना है। ये देखो गाइस, मैंने इसमें डाला है प्याज और शिमला मिर्च और ब्रोकली और कॉर्न और ये डाले हैं मशरूम। ये अच्छे से इनको सोते कर लूँगी। उसके बाद मैं इसमें थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और ये मेरे पैकेट थे, पिज़्ज़ा के साथ आए थे, तो मैंने वो डाल दिए। और ये पिज़्ज़ा सॉस होती है वो डाल दी थी मैंने। उसके बाद थोड़ी सी सॉस, टमाटो सॉस डाल दी थी। तो ये सिंपल सा ही बनाया था क्योंकि बच्चे कह रहे थे अब डिनर में यही खाना है मम्मी, गर्मी है, यही बना दो। तो फिर मैंने पास्ता डा, बन डाल दिया इसमें। ये देखो गाइस, ये ऐसे बना है, बहुत टेस्टी लगा था बच्चों को, बच्चों ने तो एंजॉय किया। आप भी बना के दें अपने बच्चों को। घर में बच्चे बार बार रोटी तो खाते नहीं हैं, क्या करें, अब एसी में बैठ के एंजॉय करेंगे वो लोग। उसके बाद मैं कुछ क्लिप शेयर कर रही हूँ आपको अपने हाउस हेल्पर के, जो कि गाँव गई हुई हैं, उन्होंने वहाँ से भेजे हैं। ये वहाँ पे अपने चूल्हे पे खाना बना रही हैं, ये उनका घर है और बहुत अच्छा लग रहा है गाइस मुझे देखकर। मेरा तो मन ही करा कि मैं अभी चली जाऊँ वहाँ चूल्हे का खाना खाने के लिए। वो इतने अच्छे से उन्होंने मुझे स्पेशल भेजी है अपनी वहाँ की वीडियोस। देखो गाइस कितनी अच्छी लग रही है ना। ऐसे तो मुझे भी आता है चूल्हे पे खाना बनाना। अगर मैं सर्दी में बनाऊंगी तो ज़रूर आपके साथ शेयर करूंगी। गर्मी में तो मेरे लिए मुश्किल है, पर मैं सर्दी में जब भी बनाऊंगी मैं ज़रूर शेयर करूंगी आपके साथ। ये देखो कितने अच्छे अच्छे फूल फूल के फुलके उतर रहे हैं, कितनी अच्छी रोटी बना रही हैं। उनका फ़ोन आया था सुबह मुझे, आ जाएंगी थोड़े दिनों तक। बहुत अच्छी है मेरी हाउस हेल्पर, बहुत ही अच्छी हैं। उनकी बेटी भी बहुत अच्छी है। ये देखो गाइस, चूल्हे पे खाना बना रही हैं, कितना अच्छा लग रहा है ना। उन्होंने स्पेशल मुझे भेजी है ये वीडियोस बना के। देखो गाइस, ये साड़ी भी मैंने उन्हें गिफ्ट की थी करवा चौथ पे।
ये देखो, कितनी अच्छी लग रही हैं रोटियाँ उनकी। देखो गाइस, ये लोग तो गर्मी में भी बना लेते हैं, हम लोग नहीं बना पाते। और गाँव में तो वैसे इतनी गर्मी होती है, पर मैं तो सर्दी में फिर भी बना लेती हूँ। आती है मुझे भी चूल्हे पे रोटी बनानी। देखो रोटियाँ कितनी अच्छी बना रही हैं वो। एक एक रोटी उनकी फूल रही है। देखो गाइस, फूल फूल के रोटियाँ उतर रही हैं। फिर उन्होंने उसके बाद चने के जो चने होते हैं उसकी चने की दाल बनाई थी अपनी इसमें। मुझे इसका नाम नहीं पता ये क्या होता है। ये चने हैं जिससे कि वो चने की दाल बना रही हैं। उन्होंने मुझे बहुत से क्लिप भेजे हैं। मैंने आपके।
मैंने उनकी सारी क्लिप शेयर कर दी हैं। Okay good night take care bye bye.